सो हे गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे Suzlon Energy को लेकर। आप लोग देखोगे Suzlon Energy के अंदर पहले जब तेजी बन रही थी, एक खबर ऐसी आई जिसके बाद आप लोग देखोगे जो स्टॉक है वो कंटिन्यूसली फॉल हो रहा है भाई, कंटिन्यूसली। खबर क्या थी, जो रिवर्स ऑक्शन है ना उसको लेकर जो खबर आई थी उसी की वजह से आप लोग देखोगे जो भी विंड एनर्जी से रिलेटेड स्टॉक्स हैं उनमें काफ़ी ख़राब प्रदर्शन हमें देखने को मिल रहा है पिछले तीन चार दिन से। ठीक है, पिछले तीन दिन से आप लोग देखो कंटिन्यूसली जो स्टॉक है वो ऊपर से नीचे ही आ रहा है भाई। तो यहाँ पर नीचे तो आ ही रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एलसी के साथ आ रहा है भाई, जो मैक्सिमम टूटना चाहिए वो टूट रहा है स्टॉक। तो इसलिए यहाँ पर बहुत से भाइयों के कमेंट आ रहे हैं कि क्या इसमें तेजी बने भी घी या फिर जो स्टॉक है वो और ज़्यादा टूटेगा। भाई कुछ एक आपको डाटा दिखाएंगे, म्यूचुअल फंड्स का डाटा आते हुए नजर आए फरवरी का, वहाँ पर आप लोग देखोगे भाई किस प्रकार से जो ना अभी खरीदारी होते हुए नजर आई है। और आपने देखा होगा अभी पीछे F I F P I वालों ने जमकर खरीदारी की है। ठीक है, एफ आई आई ने जमकर खरीदारी की है, सत्रह परसेंट स्टेक अपना लेकर गए अभी Suzlon Energy के अंदर। तो आप लोगों को पता भी अभी टाइम कोई दिक्कत नहीं है, टूट रहा है, कोई नहीं है, लेकिन एक टाइम ऐसा भी आएगा जहां से स्टॉक में काफ़ी अच्छा मोमेंटम भी बनेगा फिर से, या पता है एक दो दिन में ही हमें देखने को मिल जाए। देखो ऐसी खबरें आएंगी ना तो देखो हमें जो ना भी थोड़े दिन के लिए असर देखने को मिलता है स्टॉक के ऊपर भी, तीन दिन चार दिन पाँच दिन स्टॉक रहता है, नीचे रहता है, लेकिन इसका लॉन्ग टर्म में तो असर नहीं आएगा। लॉन्ग टर्म में कंपनी के जो फाइनेंशियल्स मजबूत होंगे वो चलेंगे। ठीक है, कंपनी कैसा प्रदर्शन कर रही है, प्रॉफिटेबल है या फिर नहीं है, वो लॉन्ग टर्म में काम आएगा। तो अभी के टाइम आप लोग देखो जेएम फाइनेंशियल्स ने भी कितने टारगेट दिए इसके ऊपर में, चौवन रुपये के टारगेट दिए हैं। तो यहाँ से स्टॉक में काफ़ी अच्छा मोमेंटम बन सकता है। आप लोग देखो भी आयोनॉक्स विंड है, उसमें भी गिरावट, आयोनॉक्स विंड एनर्जी है उसमें भी पाँच पाँच परसेंट के एलसी लग रही हैं। तो जो भी विंड एनर्जी से रिलेटेड कंपनी है उनके अंदर इस खबर का थोड़ा नेगेटिव असर आया है, मैं भी मानता हूँ। तो यहाँ पर वॉल्यूम आप लोग देखोगे भी अब तक जो वॉल्यूम आई है ना सुबह सुबह वो एक करोड़ प्लस की आ चुकी है, तो वॉल्यूम इंक्रीज होना स्टार्ट हो गई है भाई। ठीक है, तो शाम तक आप लोग देखोगे जैसे जैसे वॉल्यूम इंक्रीज होगी तो क्या पता अभी आज ही ये एलसी जो है अभी तेजी में कन्वर्ट हो जाए या फिर एलसी खुलते हुए नजर आए। तो इसको लेकर परेशान नहीं होना जो भी भाई यहाँ पर फंसा हुआ है। तो चलिए एक बार आपको दिखा देते अभी आखिरकार म्यूचुअल फंड्स का क्या डाटा आया है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी फरवरी का जो म्यूचुअल फंड्स का डाटा ना Suzlon Energy के अंदर वो हमें यहाँ पर आते हुए नजर आया है। और म्यूचुअल फंड्स के अंदर आप लोग देखोगे Nippon India Nifty small cap two hundred, two fifty index fund ने जो अभी यहाँ पर लगभग आप लोग देखोगे जो अपना स्टेक है वो fourteen point three eight percent increase किया है। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो जो टोटल होल्डिंग इनकी हो चुकी है वो बयासी लाख पंद्रह हजार नौ सौ उनसठ क्वांटिटी की। तो आप लोग देखोगे अपनी जो इन्वेस्टमेंट इन्होंने इंक्रीज की है उसके साथ साथ जो ग्रो निफ्टी स्मॉल कैप है इनका सेम स्टेक रहा जो पहले था भी दो लाख तेईस हजार इतना ही क्वांटिटी है। उसके बाद आप लोग देखोगे Groww Nifty total market index जो फंड है उन्होंने भी अपना जो स्टेक है वो यहाँ पर साढ़े तेरह परसेंट के करीब, तेरह से साढ़े तेरह परसेंट के करीब इंक्रीज किया है, जो अब चौंसठ हज़ार आठ सौ छियासी क्वांटिटी हो गए हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखो म्यूचुअल फंड्स इंक्रीज कर रहे हैं अपना स्टेक, साथ में जो एफ आई वाले हैं, एफ पी आई वाले, वो अपना स्टेक इंक्रीज कर रहे हैं। ऊपर से जे एम फाइनेंशियल्स ने भी जो अभी ऊपर में इसको बाय रेटिंग दी हुई है। तो इन सबको देखते हुए देखो खबरों का असर रहता है स्टॉक के ऊपर, एक दो दिन रहेगा, तीन दिन रहेगा बस, ठीक है। उसके बाद आप लोग देखो कि उस चीज़ का हो जाएगा नॉर्मली, और उसके बाद जो स्टॉक वो फिर से जो है एक अच्छे मोमेंटम में आ सकता है। तो इसको लेकर परेशान नहीं होना है, लॉस सभी को हो रहा है, ऐसा तो नहीं अभी सिर्फ आपको हो रहा है, जिसने जिसने भी इसके अंदर एंट्री ली है उन्हें नुकसान तो हो ही रहा है भाई। बट नीचे के भाव से थोड़ा थोड़ा अपने पोर्टफोलियो में प्रत्येक पाँच से दस परसेंट अपना रिस्क मैनेज करके दस शेयर लेने हैं, पाँच शेयर लेने हैं, उसी प्रकार से ऐड करते रहिए भाई, पाँच दस पाँच दस नीचे हर गिरावट के अंदर। तो ये स्ट्रेटेजी ठीक रहेगी, आपका एवरेज भी होता रहेगा और स्टॉक में जब रैली बनेगी ना तो आपका जो प्राइस है ना वो ऊपर से नीचे भी आ जाएगा भाई, ठीक है। अगर उसी प्राइस पर बैठे रहोगे कि भाई यहाँ पर आएगा तभी बेचेंगे, यहाँ पर आएगा तभी बेचेंगे, तो उससे आप लोग उस प्राइस तक जाएगा नहीं और आप लोग जो है अभी एक साल इसके अंदर ऐसे निकाल दोगे। तो इसलिए थोड़ा सा समझदारी के साथ आगे के लिए काम कीजिए। और नीचे में सपोर्ट भाई थर्टी फोर रुपये के आसपास का है, थर्टी फोर थर्टी फाइव के आसपास का, और अड़तीस के आसपास स्टॉक आ चुका है। और बाकी देखते भी आगे कोई खबर आएगी तो आपके साथ जरूर साझा करेंगे। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके रखें। And thank you for watching the video.